Welcome Sonu भाई, कैसे हो?
बस करण एकदम बढ़िया। अभी अपन एक काम करते हैं, अपन लोग बैठ कर बात करते हैं।
ज़रूर आइए इधर बैठिए।
आप बैठ जाइए इधर पे। हाँ, आप मुझे विस्तार से बताइए अपने प्रोजेक्ट के बारे में।
जैसे कि Chembur में आप देखोगे मोस्टली सारे स्टैंड अलोन टावर्स है जो हाफ एकड़ में बिल्डिंग्स रेडी हो रही है, बारह से पंद्रह माले की। ये भी मेरी ज़्यादा बड़ी नहीं है, चौदह माले की मेरी सात टावर है।
ओके।
उसमें मेरे पाँच टावर ऑलरेडी डिलीवर्ड है, जिसमें लोग रह रहे हैं, उसका ओसी भी आ गया है, उसकी अपनी सोसाइटी भी फॉर्म हो चुकी है।
अच्छा, पांच टोटल सात टावर है, जिसमें से पांच टावर ऑलरेडी सोल्ड आउट है, अभी दो ही टावर बचे हैं और जो सोल्ड आउट टावर है उसकी ओसी भी आ चुकी है और लोग आ चुके हैं रहने के लिए, अभी दो टावर ही बचे हैं हमारे पास।
यस, जैसे मैंने बोला 3.7 एकड़ का लैंड पार्सल है, जिसमें मेरे दो प्राइम टावर बचे हैं अभी। उसमें मेरे पास वेरी लिमिटेड इन्वेंट्री और सबसे बड़ा टू BHK मेरे पास अवेलेबल यहाँ पे।
सो लिमिटेड इन्वेंट्रीज है। और दूसरी बात जो पकड़ने वाली ये है कि कारपेट एरिया इसका सबसे बड़ा है। कितना कारपेट एरिया है
755 का कारपेट एरिया यहाँ पे मेरे पास।
Chembur में? 755 का कारपेट एरिया, क्या ये मजाक है? मेरे को चुमटी लो। अरे नहीं, ये तो सच है, ये सच है।
यस,
755 का आपको कारपेट एरिया मिल रहा है Chembur के अंदर। यहाँ से कनेक्टिविटी वगैरह।
Chembur स्टेशन से हार्डली आप चल के आ सकते हो पाँच मिनट में यहाँ पे। फ्रीवे से आ सकते हो तीन मिनट के दूरी पे, ईस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे से आ सकते हो पाँच मिनट के दूरी पे।
अरे यार, ये मैं सपना तो नहीं देख रहा हूँ। Chembur स्टेशन के बाजू में है, फ्रीवे के बाजू में, हर चीज़ बाजू में है। और जहाँ तक मेरा नॉलेज है, कॉलेज भी जस्ट बाजू में ही है यहाँ पे।
एनजे आचार्य कॉलेज यहाँ का बहुत फेमस कॉलेज है। जैसे कि इस Chembur स्टेशन रोड पे अपना प्रोजेक्ट है और रोड का नाम भी एच आचार्य मार्गा ही है।
हम्म, हम्म। अच्छा, तो मतलब कॉलेज वगैरह भी सारी चीज़ें बाजू में ही है। सो मतलब ये सोसाइटी एक प्रॉपर लोकेशन पे बनी बनाई गई है और जहाँ पर कॉलेज कनेक्टिविटी भी औसम है। अभी यार मुझे एक बात बताओ आपके फ्लैट के बारे में, ये फ्लोरिंग्स कौन सी यूज़ की है? मुझे बड़ी अट्रैक्टिव लग रही है, कौन सी फ्लोरिंग्स है?
ये फ्लोरिंग जो है जिसका ब्रांड है वेरामोरा। मोस्टली यहाँ पे जो डेवलपर्स है सारे कजारिया का आपको फ्लोरिंग्स दे रहे हैं, बट हम लोग एक ब्रांड ऊपर वेरामोरा यहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हैं हमारे कस्टमर्स को।
वेरामोरा ब्रांड के बारे में आप लोग को पता ही होगा, अगर आपने रिसेंटली आपका घर बनाया होगा तो आप देख सकते हो, क्योंकि इसमें अंदर एक अलग ही क्लास लग रहा है मुझे। और अभी हम देखते हैं यहाँ पर, सो जो फर्नीचर तो मुझे आइकिया का लग रहा है। बाय the way मैं एक बात बता दूं, ये एक सैम्पल फ्लैट है जिसके अंदर है। सो जो बिल्डर हमको क्या-क्या देने वाला है उस चीज़ के बारे में हम लोग अभी डिस्कस करेंगे अ, सर से।
ज़रूर।
सो चलो, एक फ्लोरिंग तो मैंने आपसे पूछ ली, और उसके बाद ये विंडोज़ कौन सी है?
ये विंडोज आपको सिक्स फीट हाइट के हम लोग फुल साइज विंडो प्रोवाइड कर रहे हैं आपके मास्टर बेडरूम में और आपके लिविंग रूम में।
ओके
जो ग्लास का नाम है फिनेस्टा करके ब्रांड है, उसका साउंड प्रूफ ग्लास है ये। इसको आप नॉक करोगे तभी भी ये टूटेगा नहीं, जैसे मैंने आपको दिखाया।
यार, मजबूती की गारंटी के साथ, डेमो के साथ इन्होंने दिखाया, नॉक करोगे तो भी नहीं टूटेगा। एंड रियली ये ग्लास बहुत हार्ड है and this is a very good quality. तो घर के अंदर हम लोग यही सब देखते हैं। अभी हम आगे चल के देखते हैं और क्या-क्या मिल रहा है। किचन में क्या दे रहे हो आप लोग?
अरे किचन में आप यहाँ पे देखोगे सब लोग चालीस Sqft, पचास Sqft का किचन दे रही है। किचन देख लो आप कितना बड़ा है, एटी Sqft का विद।
मॉडुलर किचन हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं पूरा किचन
सो, आप लोग क्या क्या दोगे? ये नीचे का पूरा मॉड्यूलर सेट आप बना कर दोगे?
पूरा बना के देंगे। इसका ब्रांड है वो एशियन एशियन पेंट कंपनी है, जिसमें सिल्क ब्रांड का मॉडुलर किचन आता है, जो तकरीबन सात से आठ लाख रुपए का हम लोग ऑलरेडी फिट करके दे रहे हैं अपार्टमेंट के अंदर।
क्या बात है यार, मॉड्यूलर किचन बनाकर मिल रहा है, फिटिंग करके मिल रहा है। और दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो हमेशा फीमेल्स में मैंने देखी है, उनको किचन बड़ा चाहिए।
Yes.
सो, मुझे ऐसा लगता है ये वो किचन है कि हर एक फीमेल को चाहिए कि भाई मेरा किचन इतना बड़ा हो। तो अगर आप आपकी वाइफ के लिए बड़ा किचन देखना चाहते हैं तो ये वो जगह है जहाँ पर आपको मिल जाएगा और 80 Sqft का है।
वो भी 80 Sqft फीट
एंड इसका जो वॉशरूम भी है ये भी काफ़ी बड़ा है, जैसे कि आप स्पेस देख सकते हो कि लिटरली मैं पूरा सब एकदम फ्री घूम रहा हूँ यहाँ पे।
यस
इसका कितना कारपेट है?
इसका 35 Sqft जिस जिसके अंदर हम लोग दे रहे हैं टोटो के फिटिंग्स मोस्टली आजू बाजू में जितने भी प्रोजेक्ट देखो, सारे जगह पे आप लोग सिर्फ़ जैगवार जैगवार सुनेंगे बट हम लोग दे रहे हैं टोटो जैपनीज ब्रांड
35 Sqft ओके, इधर आइए। सो, ये जो फिटिंग्स जो भी आपको मिल रही है, सैनिटरी फिटिंग्स है, ये सब टोटो की फिटिंग्स है। So which is one of the best quality. Okay, Jaquar नहीं है। एंड यहाँ पर अभी हम आ गए हैं कॉमन बेडरूम के अंदर।
यस
सो कॉमन बेडरूम में क्या मिल रहा है हमें?
कॉमन बेडरूम में आपको फ्लोरिंग तो ऑलरेडी मैंने बता दिया। स्विचेस हम लोग जो प्रोवाइड कर रहे हैं वो ली ग्रैंड्स के हैं। वो स्विचेस ये तो अभी सारा सैंपल में हम लोगों ने फर्नीचर डाला है, पर ली ग्रैंड का स्विचेस है।
किधर है स्विचेस देख सकते हैं किधर पे? ओके, अच्छा, ये ली ब्रांड का, ली ग्रैंड, ली ग्रैंड के स्विचेस है।
ली ग्रैंड मोस्टली एंकर आपने बहुत सुना रहेगा बट ली ग्रैंड सुना नहीं रहेगा ज़्यादा।
हाँ हाँ।
तो वही एक ब्रांड ऊपर, इसमें भी हम लोग एक ब्रांड ऊपर है यहाँ।
सो, मतलब जो भी हम लोग यहाँ पे क्वालिटी प्रोवाइड कर रहे हैं, it is one of the best quality जो हम प्रोवाइड कर रहे हैं। आ जाइए।
यस ये अपना मास्टर बेडरूम रहेगा 755 कारपेट 2 BHK का, जो 150 Sqft है।
अरे ये मास्टर बेडरूम नहीं, किसी गरीब का अपना घर हो सकता है, इतना बड़ा तो बेडरूम है ये।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली और इसके साथ ये अटैच वॉशरूम में है राइट हैंड साइड में।
अच्छा, मैं इधर आइए, इधर आइए। ये देखिए स्विचेस वगैरह यहाँ पे मुझे दिख रहे हैं।
Yes
And real it's a good quality यार, क्वालिटी अच्छी है स्विचेस की। सो, आपको ये स्विचेस की क्वालिटी मिल रही है। एंड अगेन यहाँ पे आपको जो फिटिंग्स है टोटो की फिटिंग्स मिल रही है। एंड ये मास्टर बेडरूम है, लेकिन ये वाला वॉशरूम थोड़ा बड़ा है उस कॉमन, ये 40 Sqft है।
यस ये 40 Sqft है।
ओके,
मेन तो बात आपने नोटिस नहीं की, मेरा सीलिंग हाइट देखिए।
अरे हाँ, ये तो आपको मुझे बताना चाहिए था और मुझे पूछना भी चाहिए था। सीलिंग हाइट कितनी है आपकी?
आपने आज में कितना देखा है मोस्टली?
अ, सच बोलूँ तो मैंने सेवन फीट सेवन पॉइंट फाइव देखा है।
मैक्सिमम भी देखा रहेगा तो नाइन नाइन पॉइंट फाइव या टेन।
हाँ,
ये मेरा ग्यारह फीट है।
इलेवन फीट सीलिंग हाइट।
मतलब इसके अंदर एक स्लैब डाल के ऊपर बच्चे के लिए रूम बना लूँ मैं?
आराम से बना सकते हो ये साइड में तो अंदर भी बना सकते हो, दो बच्चे रहेंगे तो आपको कॉमन।
ओके <laughs> ये तो मैं मजाक कर रहा था, लेकिन 11 फीट हाइट इज समथिंग मैंने अभी तक कोई भी प्रोजेक्ट में नहीं देखा है। लोकेशन ये है Chembur स्टेशन के बाजू में है। सबसे खास और इंपॉर्टेंट बात, पार्किंग कौन सी दोगे?
पार्किंग में दूंगा covered park park mostly mechanical stack बहुत हो गया यार।
हाँ,
अंडरग्राउंड पार्किंग दूंगा, वो भी प्रॉपर कवर्ड पार्क का, जिसमें आपका एक फॉर्च्यूनर अच्छे से खड़ा हो जाएगा।
फॉर्च्यूनर खड़ा हो जाएगा। सबसे खास बात यह है कि कवर्ड है, मैकेनिकल का टेंशन नहीं, मेंटेनेंस का टेंशन नहीं, और मतलब कभी ऊपर मशीन में गाड़ी फंस गई वो कुछ भी नहीं, गाड़ी जाओ लो और निकल जाओ।
टेंशन।
और वहाँ पे आपको धूल मट्टी का भी ज़्यादा टेंशन नहीं होता पार्किंग के अंदर। That is the most safe parking जो मुझे पसंद है।
मेन चीज़ बताओ, मेरे प्रोजेक्ट में one lakh square feet podium garden मैंने दिया है।
1 lakh square feet
podium garden जो लाइफ टाइम ओपन रहेगा।
podium garden, और वो लाइफ टाइम ओपन रहेगा।
उसमें आपका आएगा jogging, walking track, kids play area और क्लब हाउस दे रहा हूँ ग्राउंड प्लस टू लेवल का, जिसमें आपका इंडोर गेम्स प्लस आपके घर में कुछ छोटा मोटा फंक्शन हो, बर्थडे पार्टी, एनिवर्सरी, सौ से डेढ़ सौ लोगों का मैं हॉल भी प्रोवाइड कर रहा हूँ क्लब हाउस के अंदर, और एक फुल्ली इक्विपमेंट जिम भी प्रोवाइड कर रहा हूँ, जिसमें आपको बाहर जाने की भी जरूरत नहीं है, आठ से दस हज़ार रुपये लेके आप सोसाइटी के अंदर ही कर लो जिम मेंटेनेंस में।
मतलब मेंटेनेंस के अंदर ही आपको, I am sorry to से, फिर से मैं पूछ लेता एक बार, जो जिम है उसका टेंशन नहीं है। अच्छा, लेकिन अगर जैसे कि आपने बोला कि हॉल वगैरह है तो उसकी बुकिंग करनी पड़ेगी, उसका भी?
उसकी प्री बुकिंग करनी पड़ी, फर्स्ट इन फर्स्ट सर्व।
अच्छा, first come first serve. Okay, so almost सारी सोल्यूशन यहाँ पे सॉल्व हो चुकी है। तो सबसे खास बात यह है कि इसका कारपेट एरिया सबसे बड़ा है। और अभी हम हॉल में चलते हैं। हॉल मुझे बहुत ही पसंद आया है इसका।
यस,
और इसमें यहाँ पर स्टेशन से नज़दीक है, स्कूल से नज़दीक है, कॉलेज से नज़दीक है, हॉस्पिटल से नज़दीक है, हाईवे से नज़दीक है, और डीमार्ट से भी नज़दीक ही है ये वाला।
हाँ, डीमार्ट तो यहाँ से एक दस मिनट के दूरी पे, जस्ट राइट लेना है, फ्रीवे पे ही है,
हार्डली टेन मिनट्स की वॉकिंग, टेन मिनट्स की वॉकिंग में नहीं, रिक्शा से जाओगे तो पहुंच जाओगे।
रिक्शा से जा सकते हो। यस,
Chembur में डीमार्ट भी है। ओके, और सबसे खास बात, इसका प्राइस
क्या चाहिए आपको इसका प्राइस? अगर छः महीने में Possession दे रहा हो तो
छः महीने में Possession दे रहे हो तो इसका प्राइस आप लोगों को क्या चाहिए? जनता मांगती है price.
it's two crore ninety lakhs all inclusive, no hidden charges.
2 crore 90 lakhs all inclusive, कोई भी छुपा हुआ चार्जेस नहीं है कार पार्किंग के साथ में।
Yes, car parking के साथ में एक कार पार्क
और एक कार पार्किंग के साथ में स्पेसिफाई किया उन्होंने, एक कार पार्किंग के साथ में। और भाई लोग अगर जो मेरे जो व्यूअर्स है, जो मेरे क्लाइंट्स है, उन लोगों के लिए कुछ मेरा नाम लेकर आएंगे तो डिस्काउंट वगैरह?
जरूर दूंगा, क्यों नहीं दूंगा, आप हमारे पहले से पार्टनर हैं तो ज़रूर आपके तरफ से इनके आप वीडियो देख के जो भी आएंगे मेरे तरफ से अप टू फाइव लाख में सामने से डिस्काउंट कर दूंगा।
सो चलो भाई फाइव लाख की वैल्यू तो अपनी है ही। तो जो भी हमारा नाम लेकर आएँगे, जो भी मेरे क्लाइंट्स रहेंगे, जो भी मेरे थ्रू आएँगे इस प्रोजेक्ट पे सो ऑलरेडी उनको फाइव लाख का डिस्काउंट मिल जाएगा यहाँ पर। And this is one of the greatest project and sir से जो डीप नॉलेज मिला है हमें दैट इज़ वेरी परफेक्टली जो जो हमने पूछा उन्होंने सब चीज़ डिटेल्स में बताई है। सो बूम अगर आप देख रहे हो Chembur में घर, वो भी बड़ा वाला 755 Sqft का। सो आ जाओ ना यार।